Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको frill collar neck baby top बनाना बताऊंगी। तो उसके लिए मैंने ये डेढ़ मीटर रेयन का फैब्रिक लिया हुआ है। तो सबसे पहले हम फैब्रिक को फोर फोल्ड में बिछाएंगे। जो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो खुली हुई साइड है। और इसकी जो लंबाई है वो मैंने 21 इंच की रखी है। आप अपनी पसंद से लंबाई कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अभी ऊपर से हम शोल्डर के लिए साढ़े छः इंच पर निशान लगाएंगे और आर्म होल की लंबाई के लिए भी हमें साढ़े छः इंच पर ही निशान लगाना है, क्योंकि हम इसमें कॉलर नेक बनाएंगे। साढ़े छः इंच पर निशान लगाते हुए हमें एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। जितना हमने शोल्डर लिया है उतना ही हमें आर्म होल भी लेना है। अभी यहाँ से हम चेस्ट का मेजरमेंट लेंगे। तो आपकी बेबी की चेस्ट का जो भी मेजरमेंट हो उसका चौथा भाग करना है और उसमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। मैंने नौ इंच पर निशान लगाया है और एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। चेस्ट का चौथा भाग लेना है और उसमें दो इंच ऐड कर देना है। अभी बैक आर्म होल के लिए मैं डेढ़ इंच पर निशान लगाऊंगी और फ्रंट आर्म होल के लिए एक इंच पर निशान लगाऊंगी और दोनों निशानों पर हमें राउंड शेप ड्रॉ कर देना है फ्रंट और बैक आर्म होल के लिए। अभी ऊपर से एक निशान हमें बारह इंच पर लगाना है कमर की चौड़ाई के लिए और यहाँ से हमें बेबी की कमर की चौड़ाई का चौथा भाग लेना है और उसमें हम दो इंच ऐड कर देंगे सिलाई मार्जिन के लिए। तो आपकी बेबी की कमर की जो भी चौड़ाई हो उसका चौथा भाग करके उसमें दो इंच ऐड कर देना है। अभी नीचे से हमें हिप की चौड़ाई का चौथा भाग लेना है और उसमें भी हमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने नौ इंच पर निशान लगाया है और दोनों निशानों को मिलाते हुए हमें लाइन ड्रॉ कर देनी है। अभी हम गले की चौड़ाई के लिए ढाई इंच पर निशान लगाएंगे, क्योंकि हम इसमें कॉलर नेक बनाएंगे इसलिए हमें गले की चौड़ाई ढाई इंच लेनी है। और पीछे की गले की लंबाई के लिए एक इंच पर निशान लगाना है और आगे की गले की लंबाई के लिए भी हमें ढाई इंच पर ही निशान लगाना है। अभी दोनों निशानों पर हम राउंड शेप ड्रॉ कर देंगे फ्रंट और बैक नेक के लिए। अभी सबसे पहले हम बैक नेक और बैक आर्म होल से इसकी कटिंग कर देंगे। तो देखिए मैंने कटिंग कर दी है। अभी हमें इसमें से एक पार्ट को निकाल लेना है और इसे वापस से डबल फोल्ड करते हुए फ्रंट नेक और फ्रंट आर्म होल की हमें कटिंग कर देनी है। तो इस तरह से मैंने कटिंग कर दी है और ये मेरे दो पार्ट है फ्रंट और बैक के लिए।
अभी हमें बैक का पार्ट लेना है, इसमें हम कट लगाएंगे पीछे की तरफ से। तो ऊपर से नीचे तक हमें पाँच इंच पर निशान लगाना है और जो हमने पाँच इंच पर निशान लगाया है वहाँ पर हमें कट लगा देना है, क्योंकि ये हमारा हाई नेक कॉलर है, इसलिए हमें बैक साइड में कट लगाना बहुत ही ज़रूरी है। तो कुछ इस तरह से मैंने कट लगा दिया है। अभी हम स्लीव की कटिंग करेंगे। तो फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड में बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो खुली हुई साइड है। इसमें हम puff sleeve बनाने वाले हैं और इसकी जो लंबाई है वो मैंने 19 इंच की रखी है, ये 18 इंच की हमारी रेडी होगी। अभी ऊपर से जो इसकी चौड़ाई है मैंने 9 इंच की रखी है, क्योंकि हम ऊपर से इसमें प्लेट्स लगाने वाले हैं, इसलिए 2 इंच फैब्रिक मैंने एक्स्ट्रा लिया हुआ है। अभी कैप स्लीव की लंबाई के लिए हमें 3 इंच पर निशान लगाना है और बंद वाली साइड से भी हम 3 इंच पर निशान लगाएंगे और एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। अभी खुली हुई साइड से हमें 2 इंच पर निशान लगाना है सिलाई मार्जिन के लिए और इसमें हमें स्लीव का शेप ड्रॉ कर देना है। जिस तरह से हम नॉर्मल स्लीव का शेप ड्रॉ करते हैं बिल्कुल वैसे ही हमें स्लीव का शेप ड्रॉ कर देना है। अभी नीचे से जो स्लीव की चौड़ाई है वो मैं 8 इंच की रखूँगी, क्योंकि नीचे से हम इसमें इलास्टिक अटैच करेंगे। तो ऊपर से मैंने 2 इंच एक्स्ट्रा रखा है और नीचे से मैंने 1 इंच एक्स्ट्रा रखा है, यानी कि ऊपर से नीचे मैंने 1 इंच एक्स्ट्रा रखा है। अभी हमें इसकी कटिंग कर देनी है। तो देखिए इस तरह से मैंने स्लीव की भी कटिंग कर दी है और ये मेरी 2 स्लीव है। अभी जो हमने बैक साइड में कट लगाया है बिल्कुल उसी शेप की हमें स्ट्रिप कट करनी होगी और इसे हम सीधी साइड से ही कट के ऊपर रखेंगे और इसमें हमें सिलाई लगानी है। उसके बाद जो पट्टी की तीनों साइड की बॉर्डर है उसे हम फोल्ड करते हुए सिलाई लगाएंगे। उसके बाद हम पट्टी को उल्टी साइड पर पलट देंगे। तो ये देखिए मैंने इसमें पट्टी अटैच कर ली है और बाद में हम उल्टी साइड से इसमें हैंड स्टिच कर देंगे। अभी एक पार्ट को हम सीधा रखेंगे और उसके ऊपर हमें दूसरा पार्ट उल्टा रखना है और इसके शोल्डर जॉइंट कर लेने हैं। तो ये देखिए मैंने इसके शोल्डर जॉइंट कर लिए हैं। अभी हम पहले इसका कॉलर बना लेंगे, क्योंकि बाद में कॉलर बनाने में थोड़ी मुश्किल होती है, इसलिए मैंने ये सीधी पट्टी कट की हुई है। और इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने 3 इंच की रखी है और इसकी जो लंबाई है वो कम से कम हमें 30 से 40 इंच तक की लेनी होगी, क्योंकि हम इसमें गैदर्स बनाएंगे। भी पट्टी की जो किनारी है उसे हमें डबल फोल्ड करते हुए पहले इसमें सिलाई लगा लेनी है।
उसके बाद हम पट्टी को फोल्ड कर लेंगे और फोल्ड करने के बाद हम इसमें नीचे की तरफ से बड़ा टाका करके सिलाई लगाएंगे पूरी पट्टी में। पट्टी को हमें डबल फोल्ड कर लेना है और पूरी पट्टी में हमें हाफ इंच का गैप रखते हुए इसमें बड़ा टाका करके सिलाई लगा लेनी है। दूसरी साइड की जो किनारी है उसे भी हमें डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए मैंने इसमें बड़ा टाका करके सिलाई लगा ली है। अभी हमें एक धागे को खींचते हुए इसकी फ्रिल बना लेनी है। अच्छे से frill को हमें एडजस्ट करते हुए इसमें गैदर्स बना लेनी है और ये frill हमें उतनी बनानी है जितनी हम अपने नेक पर अटैच कर सके। जितना हमारा नेक का राउंड है उतनी हमें इसमें गैदर्स सेट कर लेनी है। अभी सीधी साइड से ही हमें इस frill को नेक के ऊपर रखना है और इसमें हमें सिलाई लगा देनी है। अच्छे से frill को एडजस्ट करते हुए हमें इसमें सिलाई लगानी है। तो देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा दी है। अभी ये मैंने तिरछी पट्टी ली हुई है। इसे पहले हम इसकी बॉर्डर को फोल्ड कर लेंगे, उसके बाद हम इसे डबल फोल्ड कर लेंगे और जहाँ पर हमने frill अटैच की है बिल्कुल frill के ऊपर ही हमें इस पट्टी को रखना है। तो ध्यान रहे पट्टी को डबल फोल्ड करते हुए हमने जो frill अटैच की है उसके ऊपर ही हम पट्टी को रखेंगे और इसमें हमें सिलाई लगा देनी है पूरे राउंड नेक के ऊपर। दूसरी साइड की जो पट्टी की किनारी है उसे भी हम अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे। उसके बाद पूरे राउंड में सिलाई लगाएंगे। तो देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा दी है। अभी जितना भी हमारा अंदर का एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हमें थोड़ा-थोड़ा कट कर लेना है। उसके बाद ये जो हमने पट्टी अटैच की है उसे हम उल्टी तरफ पर पलट देंगे तो ये frill कुछ इस तरह से हमारी ऊपर की तरफ आ जाएगी। तो मैं उल्टी साइड से आपको बता रही हूँ। इस पट्टी को हमें उल्टी साइड पर पलट देना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। तो ये frill अपने आप ही हमारी ऊपर की तरफ हो जाएगी। कुछ इस तरह से आप देख सकते हैं, बिल्कुल वैसे ही हमें इसमें सिलाई लगा देनी है। हमने जो तिरछी पट्टी अटैच की है उसे हमें पूरे राउंड नेक के ऊपर उल्टी साइड पर पलटते हुए इसमें सिलाई लगानी है। ये बिल्कुल ही आसानी से पट्टी उल्टी तरफ पर पलट जाएगी और ये frill भी हमारी ऊपर की तरफ आ जाएगी। आप चाहे तो पहले थोड़ा-थोड़ा फैब्रिक कट कर सकते हैं। तो देखिए मैंने पट्टी को पलट दिया है और ये कितनी फिनिशिंग से अटैच हो चुकी है और ये frill भी हमारी बहुत ही फिनिशिंग से ऊपर की तरफ आ चुकी है, आप देख सकते हैं।
अभी हम इसमें स्लीव अटैच करेंगे। तो पहले सेंटर से हमें दो इंच पर निशान लगाना है। जो हमारा शोल्डर है वहाँ से हमें दो इंच पर दोनों साइड पर निशान लगाना है। और जो हमारी दूसरी साइड का शोल्डर है वहाँ पर भी हमें सेंटर से दो इंच पर निशान लगा लेना है। जो भी हमारा शोल्डर है बिल्कुल उसके दोनों साइड पर हम दो दो इंच पर निशान लगा लेंगे। अभी जो हमने निशान लगाया है वहाँ तक हमें स्लीव को अटैच करना है। तो स्लीव को हम किनारी से ही अटैच करेंगे। तो किनारे से होते हुए हमें जहाँ पर हमने निशान लगाया है वहाँ तक हमें पहले इसमें सिलाई लगा लेनी है। उसके बाद हम दूसरी साइड के ऊपर भी जहाँ तक हमने निशान लगाया है वहीं तक हम स्लीव को अटैच कर लेंगे। किनारे से होते हुए जहाँ तक हमने निशान लगाया है बिल्कुल वहीं तक हम स्लीव को अटैच करेंगे। उसके बाद सेंटर में हमारा जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक बचता है उसकी हमें छोटी छोटी प्लीट्स लगा लेनी है। तो जो दोनों साइड पर हमने निशान लगाए थे बिल्कुल उसके बीच में हमें छोटी छोटी प्लेट्स लगा लेनी है। दोनों साइड से ही अच्छे से एडजस्ट करते हुए हम छोटी छोटी प्लेट्स लगा लेंगे। उसके बाद जो हमारी स्लीव की नीचे की बॉर्डर है उसे हमें सिंपली डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है। तो बिल्कुल पतली सी बॉर्डर हमें फोल्ड करनी है और इसमें सिलाई लगानी है। और इसी तरह से हम दूसरी साइड भी जहाँ तक हमने निशान लगाया है वहीं तक स्लीव को अटैच कर लेंगे। दोनों साइड पर जहाँ तक हमने निशान लगाए हैं वहीं तक हम स्लीव को अटैच करेंगे। उसके बाद हमें सेंटर में छोटी छोटी प्लेट्स लगा लेनी होगी। उसके बाद जो स्लीव की बॉर्डर है उसे हमें डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगानी है। तो देखिए मैंने स्लीव में प्लेट्स लेते हुए स्लीव को अटैच कर लिया है और इसकी बॉर्डर को भी मैंने फोल्ड कर लिया है। तो दोनों स्लीव को मैंने प्लेट्स लगाते हुए अटैच कर लिया है और आप देख सकते हैं ये सेंटर में मैंने प्लेट्स लगाई हुई है। अभी ये जो हमारी स्लीव है उसे हमें उल्टी साइड पर तीन इंच पर निशान लगाना है। तो ये निशान हमें उल्टी तरफ से लगाना है। तो नीचे से ऊपर की तरफ हम तीन इंच पर निशान लगाएंगे। नीचे से ऊपर को हमें तीन इंच पर निशान लगा लेना है और एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेनी है। इस लाइन के ऊपर हमें इलास्टिक अटैच करना है इस तरह से। अभी ये मैंने इलास्टिक लिया हुआ है, तो आपकी बेबी की स्लीव की जितनी भी चौड़ाई है उससे दो इंच कम का इलास्टिक आपको लेना है। तो मैंने छः इंच का इलास्टिक लिया हुआ है। अभी हमें इलास्टिक को जो हमने लाइन ड्रॉ की है उसके ऊपर खींचते हुए हमें इसे अटैच करना है। तो इस तरह से हमारी गैदर्स बन जाएंगी।
और इसी तरह से दूसरी साइड भी हम पहले तीन इंच पर निशान लगा लेंगे और इलास्टिक को खींचते हुए हमें इसमें सिलाई लगा लेनी है उल्टी तरफ से। तो देखिए मैंने इसमें इलास्टिक अटैच कर लिया है और सीधी साइड से ये कुछ इस तरह से नज़र आएगा। आप चाहे तो इसके ऊपर पट्टी भी अटैच कर सकते हैं, लेकिन मैंने ऐसे ही इलास्टिक अटैच किया हुआ है। तो देखिए आप कितनी ब्यूटीफुल इसकी गैदर्स बन गई है। अभी हम इसे उल्टा कर लेंगे और स्लीव में हमें सिर्फ हाफ इंच का गैप रखते हुए इसकी फिटिंग करनी है और नीचे से हम दो इंच का गैप रखते हुए इसकी फिटिंग कर लेंगे। दोनों ही साइड से हमें इसकी फिटिंग कर लेनी है। उसके बाद जो नीचे की बॉर्डर है उसे हमें डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है। तो देखिए मैंने इसकी फिटिंग कर ली है दोनों ही साइड से और नीचे की बॉर्डर को भी मैंने फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है और ये हमारा high neck frill collar top बनकर रेडी हो चुका है। अभी बैक साइड से एक साइड पर हम इसमें हुक्स लगा लेंगे एंड आईज बना लेंगे और इसी के साथ ये हमारा high neck frill collar top बनकर रेडी हो चुका है और ये है इसका final look. So friends, I hope आपको आज का ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर देना और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में उस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरा ये वीडियो देखने के लिए thank you so much guys.